हेलो दोस्तों, तो चलिए आज हम लोग बात करेंगे इतिहास से संबंधित सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। ये सभी ऑब्जेक्टिव रूप में होंगे, याद रखिए। इससे पहले जो भी हम लोगों ने इंडिया जीके देखा है, फिर चाहे वो वर्ल्ड जीके हो, फिर चाहे कंप्यूटर से संबंधित आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, पॉलिटिकल, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री के हो, ये सभी मुझे लगता है कि जो भी हैं सभी निचोड़ हैं। जैसे इसमें हम लोग इतिहास के जो भी आपके 700-800 क्वेश्चन होंगे वो पूरे इतिहास के निचोड़ हैं और ये आपके सभी क्वेश्चंस वन डे एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे, ठीक है। और एक सामान्य जानकारी के लिए भी आप इसे पढ़ सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज आपकी दयाराम साहनी ने की थी। हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी। क्वेश्चन है हमारा दूसरा, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया था, कौन थे? तो ये थे आपका चंद्रगुप्त मौर्य। सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा तीसरा, तराइन का प्रथम युद्ध 1191 में हुआ, किसके मध्य लड़ा गया था ये? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य। बी ऑप्शन सही है। याद रखिए 1192 में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, इसमें आपका मोहम्मद गौरी की हार हुई थी, पृथ्वीराज तृतीय जीता था। लेकिन जो आपका तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था 1192 में, इसमें मोहम्मद गौरी की विजयी हुई थी और पृथ्वीराज तृतीय हारा गया था। क्वेश्चन है हमारा चार, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया गया। बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया गया, मुर्शीद कुली खान। बात करते हैं पांचवें क्वेश्चन की, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? विधवा पुनर्विवाह कानून आपका 1856 में बना। कई बार पूछ लेता है, ठीक है, याद रखना है आपको। बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा छठवां, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? तो अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति 1858 के बाद अपनाई।
क्वेश्चन है हमारा सातवां, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला? इंग्लैंड में जो गृह युद्ध चला था वो आपका 7 वर्षों तक चला था। कितना? 7 वर्ष तक। बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? जो आर्य थे ये भारत में कहाँ से आए थे? तो आपको बता देना है केंद्रीय एशिया से। सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है 9, किस अवधि में रामायण और एवं महाभारत की रचना हुई? तो ये हुई थी आर्य अवधि में। डी ऑप्शन सही है। बात करते हैं 10वें क्वेश्चन की, गुप्त साम्राज्य की स्थापना किसने की? गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? ये थी आपके चंद्रगुप्त। बात करते हैं हम लोग 11, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? तो हुई थी आपकी बेगम खान और हेमू के बीच। बात करते हैं 12वें क्वेश्चन, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गौरी आपका अफगानिस्तान का शासक था। कहाँ का? अफगानिस्तान। क्वेश्चन है हमारा 13, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? बाजीराव पेशवा की। क्वेश्चन है 14, बिहार को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो ये था आपका खिलजी। क्वेश्चन है 15, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए थे? मुगल काल में सर्वप्रथम अंग्रेजों ने आपके सूरत में अपने कारखाने स्थापित किए थे। 15 में डी। क्वेश्चन है 16, पहली सहायक संधि कौन सी थी? निजाम की। बी ऑप्शन सही होगा। बात करते हैं 17 क्वेश्चन की, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? तो यह पुरंदर दास को। क्वेश्चन है हमारा 18, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के। क्वेश्चन है 19, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? तो याद रखना शाहजहां को।
क्वेश्चन है हमारा 20, सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे। सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे आपके गुरु गोविंद सिंह। कौन? गुरु गोविंद सिंह। सी ऑप्शन सही है। बात करते हैं 21वें क्वेश्चन की। कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश में हुआ था प्रारंभ। बात करते हैं 22वां क्वेश्चन, चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? महायान संप्रदाय। क्वेश्चन है हमारा 23, ताजमहल की डिजाइन करने वाला वास्तुकार कौन था? ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार था आपका उस्ताद ईसा। क्वेश्चन है 24, बुद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? कल्कि को। क्वेश्चन है 25, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? तो यह है आपका पंचमहल। क्वेश्चन है 26, कुतुब मीनार के पास स्थित लोह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने। बात करते हैं 27 क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। बी ऑप्शन सही है 27 में। क्वेश्चन है 28, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया था? निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया था? तो ये थे आपके अकबर।
बात करते हैं 29वां क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला शासक बनी रजिया बेगम। रजिया बेगम। क्वेश्चन है हमारा 30, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान आपका मैसूर का शासक था। बात करते हैं 31वें क्वेश्चन, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था आपका महमूद बिन कासिम। महमूद बिन कासिम। क्वेश्चन है हमारा 32, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। क्वेश्चन है हमारा 33, किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? तो ये थी आपके गुरु गोविंद सिंह। बात करते हैं 34वें क्वेश्चन, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? सुल्तान महमूद ने। क्वेश्चन है हमारा 35, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? अजंता की गुफाएं। क्वेश्चन है हमारा 36, सिंधु घाटी सभ्यता के लिए लोग पूजा करते थे पशुपति की। क्वेश्चन है हमारा 37, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है बौद्धों का। किसका? बौद्धों का। क्वेश्चन है हमारा 38, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की तीसरी लड़ाई आपकी 1761 में हुई थी। पहली आपकी 1526 में, दूसरी 1556, तीसरी 1761। ठीक है, तीनों याद रखना है। क्वेश्चन है तीसरा यानी कि 39, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? पानीपत की प्रथम लड़ाई के। ये कब हुई थी आपकी?
1526 में। ठीक है। क्वेश्चन है 40, मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई? तो आपको बता देना है 1526 में। 1526 में ही आपका पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया? तो आप लोगों को बता देना है 23 जून 1757 को। ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा 42, बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ? 1763 में। बक्सर का युद्ध 1763 और प्लासी का 1757 में। ठीक है। क्वेश्चन है हमारा 43, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? दिल्ली का लाल किला आपका शाहजहां ने बनवाया था। क्वेश्चन है 44, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो ये था आपका मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री को कहा जाता था। क्वेश्चन है 45, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? तो ये थी आपकी झांसी की रानी। क्वेश्चन है हमारा 46, वेना सम्मेलन कब हुआ? वेना सम्मेलन 1815 में हुआ था। कब हुआ था? 1815 में। क्वेश्चन है हमारा 47, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता था? किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? तुर्की को। क्वेश्चन है हमारा 48, जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? जर्मनी का एकीकरण 1871 में हुआ था पूरा। जर्मनी का एकीकरण आपका 1871 में पूरा हुआ। क्वेश्चन है हमारा 49, एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? 1707 में।
बोल्शेविक क्रांति कब हुई? 1917 में। क्वेश्चन है 51, नई आर्थिक नीति का जन्मदाता था लेनिन। क्वेश्चन है 52, अप्रैल थीसिस किसने तैयार की? लेनिन ने। अप्रैल थीसिस आपका लेनिन ने तैयार किया था। क्वेश्चन है हमारा 53, लेनिन ने नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की? 1921 में। लाल सेना का गठन किसने किया? तो ये आपके ट्रॉट्स्की, बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारा 55, भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? ये थे आपके मैकॉले। राजा राममोहन राय को सरोकार नहीं था संस्कृत की शिक्षा में। 57 क्वेश्चन है हमारा, जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन सा जनरल डायर उत्तरदायी था? तो ये था आपका जनरल डायर। क्वेश्चन है हमारा 58, प्रथम मैसूर युद्ध किनके बीच लड़ा गया? ब्रिटिश और हैदर अली के। क्वेश्चन है हमारा 59, सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो ये थे आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक। ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया है, पूछता रहता है। सती प्रथा पर प्रतिबंध आपका लॉर्ड विलियम बेंटिक ने लगाया था। क्वेश्चन है 60, किस वर्ष में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ? तो 1937 में। 1937 में। बात करते हैं 61वें क्वेश्चन की। ब्रिटिश सरकार ने बंगाल विभाजन को प्रतिहस्त सहस्त किस वर्ष किया?
1919 में। याद रखना है आपको, बंगाल विभाजन आपका 1905 में हुआ और ये 1905 में, 1911 में निरस्त कर दिया गया था। ठीक है, 1911 में। क्वेश्चन है 62, जलियांवाला बाग की दुर्घटना किस सन में हुई? तो याद रखना है 1919 में, 13 अप्रैल को हुई थी। ठीक, 13 अप्रैल 1919 को। क्वेश्चन है हमारा 63, 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत था? बंगाल महाप्रांत के। क्वेश्चन है 64, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? ये थे सर सैयद अहमद। बात करते हैं 65, चोरी चोरा कांड किससे संबंधित है? असहयोग आंदोलन से, क्योंकि असहयोग आंदोलन आपका चोरा चोरी कांड के बाद बंद कर दिया गया था। क्वेश्चन है हमारा 66, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में लोकप्रिय होने वाला आंदोलन था होम रूल। क्वेश्चन है 67, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? तो ये था आपका हड़प्पा। क्वेश्चन है हमारा 68, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे मातृ शक्ति में। 68 में आपका ए है।
क्वेश्चन है 69, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन। क्वेश्चन है हमारा 70, निम्नलिखित में से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो याद रखना है तंबाकू का नहीं था। इसका तंबाकू का नहीं था। क्वेश्चन हमारा 71, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है आपका शुल्ब सूत्र। क्वेश्चन है 72, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो यह आपका ऋग्वेद। क्या है? ऋग्वेद है। क्वेश्चन है हमारा 73, वेदों की संख्या कितनी है? 4, ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद। ठीक है। क्वेश्चन 74, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन। क्या था? पशुपालन था। क्वेश्चन है हमारा 75, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद को कहा जाता है। क्वेश्चन है हमारा 76, प्रथम विधि निर्माता कौन है? प्रथम विधि निर्माता आपके मनु थे। 76 में आपका सी है। क्वेश्चन है 77, कृष्ण शक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? श्रीमद् भागवत गीता। सी ऑप्शन सही हो।
क्वेश्चन हमारा 78, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? गोधन, गाय। क्वेश्चन है 79, पुराणों की संख्या क्या है? पुराणों की संख्या आपकी 18 है। क्वेश्चन है 80, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? प्रकृति की। 81वां क्वेश्चन है, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो इंद्र के लिए हुआ है। क्वेश्चन है हमारा 82, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? ज्यामिति से। क्वेश्चन है 83, अस्तोमा सद्गमय कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। क्वेश्चन है 84, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या थी? 1/6। क्वेश्चन है हमारा 85, प्राचीन भारत में निष्क नाम से क्या जाने जाते हैं थे? स्वर्ण आभूषण। क्वेश्चन है हमारा 86, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। योग दर्शन के प्रतिपादक हैं आपके पतंजलि, पतंजलि या पतंजलि। 87, उपनिषद पुस्तक किससे संबंधित है? दर्शन से। उपनिषद पुस्तक आपकी दर्शन से संबंधित है। क्वेश्चन है 88, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है? सिंधु नदी।
क्वेश्चन है 89, कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? मीमांसा से। ए ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है हमारा 90, वैदिक युग में प्रभावित लोकप्रिय शासन प्रणाली थी? गणतंत्र। 91, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद आपका ऋग्वेद है। क्वेश्चन है 92, कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? यजुर्वेद। क्वेश्चन है हमारा 93, निम्नलिखित में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? ये है आपकी मनुस्मृति। क्वेश्चन है हमारा 94, आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? रामायण को। क्वेश्चन है हमारा 95, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? तो ये थी आपकी विश्वामित्र। गायत्री मंत्र की रचना विश्वामित्र ने की थी। क्वेश्चन है हमारा 96, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? कपास। क्वेश्चन है 97, सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? लोथल। क्वेश्चन है हमारा 98, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा जाता है? ग्राम भोजक। क्वेश्चन है हमारा 99, नंद वंश का संस्थापक कौन था? महानंद। कौन था? महानंद। क्वेश्चन है 100, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? 326 में। ठीक है, 326 ईसा पूर्व में। तो चलिए ये थे आपके 100 क्वेश्चंस। 100-100 क्वेश्चंस करके आपको पढ़ना है, क्योंकि बड़े लेक्चर हो जाएंगे फिर आपको भी दिक्कत होगी। तो इसमें आप लोग 100-100 क्वेश्चंस करके प्रतिदिन देखिए। ठीक है, 101 से हम लोग आगे बात करेंगे।